नमस्कार, सुप्रभात। आप सभी का दिन शुभ एवं मंगलमय हो। स्वरूप आयुर्वेदिक क्लिनिक के रोजाना के सुविचार के पथ्य अपथ्य की इस श्रृंखला में आज दिनांक 4 मार्च 2021 को हम आपसे बात करेंगे कि अजीर्ण अर्थात Indigestion की कंडीशन में क्या पथ्य है और क्या अपथ्य है। अर्थात Indigestion यानी अजीर्ण की कंडीशन में हमें क्या चीज़ का सेवन करना चाहिए और किस चीज़ का सेवन नहीं करना चाहिए। तो इस श्रृंखला में सबसे पहले हम ये जानेंगे कि आखिर अजीर्ण है क्या, Indigestion क्या है और हम कैसे जानेंगे कि हमें Indigestion हो गया है। तो उसके लिए आपको करना क्या है कि अगर आपको इस तरीके से देख सकते हैं कि यदि आपका खाने का टाइम शुरू हो गया और आपका खाने का टाइम हुआ यानी डिनर का हुआ या लंच का हुआ और उस समय पे आपको पहले का किया भोजन यानी कि डिनर के टाइम पे लंच का किया हुआ भोजन अभी तक डाइजेस्ट ना हुआ हो, या फिर लंच के टाइम पे आप या सुबह के टाइम पे आपका रात का खाया हुआ भोजन अभी तक ना पचा हो, तो उस कंडीशन में क्या होगा, आपको जी मिचलाएगा या फिर पेट फूलेगा, पेट में दर्द भी हो सकता है, पूरे शरीर में दर्द होने लगेगा, उल्टी हो सकती है, या फिर जो है आपको लगेगा नींद आ रही है, खाने में रुचि नहीं होगी। इस तरह के लक्षण हो तो आप ये समझ जाइए कि आपका फूड अभी पहले का फूड पचा नहीं है और ये अजीर्ण अर्थात Indigestion की कंडीशन है। अब हम सबसे पहले जानेंगे कि Indigestion आखिर किस कारण से हो जाता है, क्या कारण है जो Indigestion हो जाता है, ताकि हम उन चीज़ों को अवॉइड कर सकें। तो इस एक्चुअल में Indigestion यानी अजीर्ण का जो सबसे मुख्य कारण है वो है हमारी अग्नि मंद होना, यानी कि हमारी डाइजेस्टिव फायर का सप्रेस होना। और ये होती किस वजह से है, अगर कोई व्यक्ति मात्रा के अनुसार भोजन ना करे। हमारे शास्त्रों में जो है वो मात्रा के अनुसार भोजन करना बताया गया है और हर व्यक्ति की जो भोजन की मात्रा होती है वो अलग-अलग होती है, जो कि उसकी जठराग्नि यानी डाइजेस्टिव फायर पर डिपेंड करती है। आप इसे ऐसे भी समझ सकते हैं कि आपके भोजन की मात्रा क्या होगी यदि आपका जो है वो एक टाइम पे खाया हुआ भोजन जो है जितनी मात्रा में आपने लिया था वो दूसरे टाइम पर आसानी से पच जाता है, तो वो आपकी जो है वो भोजन की मात्रा कहलाती है। आ, लेकिन यदि आप मात्रा से अधिक भोजन करते हैं तो भी आपकी जठराग्नि मंद हो जाएगी। यदि आप जो है वो खाना भोजन करने के साथ-साथ बहुत अधिक मात्रा में पानी का सेवन करते हैं, मैंने अपने कुछ पहले वीडियो में बताया है कि आपको भोजन के साथ में पानी कैसे लेना चाहिए और कितना लेना चाहिए, लेकिन यदि आप अत्यधिक मात्रा में पानी का सेवन करते हैं तो भी आपकी अग्नि जो है वो मंद हो जाएगी और अजीर्ण की स्थिति उत्पन्न होगी। चौथी चीज़ कि अगर आप उष्ण भोजन नहीं करते हैं, यहाँ उष्ण भोजन से तात्पर्य यदि गर्म खाना नहीं खाते तो आप सोचेंगे कि हमने खाना तो तैयार कर लिया था और ठंडा होने के बाद उसे फ्रिज से निकाल के हमने दोबारा गर्म करके खाया पर फिर भी हमें अजीर्ण हो गया, तो नहीं, ये गर्म भोजन नहीं कहलाता कि आपने खाना खाने को ठंडा किया और ठंडा करने के बाद उसको वापस से गर्म किया और गर्म करने के बाद आपने इसे ग्रहण किया तो ये आपके गर्म भोजन की श्रेणी में नहीं आता है। बल्कि गर्म भोजन से तात्पर्य ये होता है कि जब आपने भोजन फूड आपका तैयार हुआ तो वो गर्म खाना जब ठंडा हो उससे पहले पहले ही उसे आप ग्रहण कर लें तो वो गर्म यानी उष्ण भोजन की श्रेणी में आता है। हाँ, पांचवी चीज़ कि अगर आप बिना भूख या बिना इच्छा के खाना खाते हैं तो भी Indigestion या अर्थात अजीर्ण की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। या फिर आप जो है थोड़ी थोड़ी मात्रा में बार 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 कुछ ना कुछ खाते ही रहते हैं तो भी अजीर्ण होता है। इसलिए कहा गया है कि कुछ टाइम इंटरवल्स पे ही खाना खाना चाहिए जब आपका पहले का खाया हुआ भोजन पच जाए। या फिर अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति रात में जगा हुआ है या फिर उसने प्रॉपर नींद नहीं ली है तो उस कंडीशन में भी Indigestion हो सकता है। हैवी फूड लेने से भी Indigestion हो जाता है, यानी कि आपको क्योंकि हैवी फूड डाइजेस्ट होने में टाइम लेते हैं तो उस कंडीशन में भी Indigestion होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। और ये हमने जाना कि किस तरीके किन कारणों से हमें Indigestion हो सकता है, तो अगली बार आप इन कारणों को थोड़ा सा अवॉइड कीजिएगा। अब ये हम जानेंगे कि आखिर अगर हमें Indigestion हो भी गया, अजीर्ण हो भी गया, तो हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि आखिर अगर Indigestion हो जाता है तो हम क्या चीज़ें नहीं करें, क्योंकि ये सबसे इम्पॉर्टेंट होता है। मान लीजिए जिस कारण से ये अजीर्ण उत्पन्न हो रहा है हम वही चीज़ें कर रहे हैं तो हमें तो फिर तो अजीर्ण ठीक होना ही नहीं है। तो इस क्या नहीं करना चाहिए इस श्रेणी में आता है कि सबसे पहले जो मैंने आपको कारण बताए हैं जिनकी वजह से अजीर्ण यानी Indigestion होता है, उन कारणों को आप अवॉइड कीजिए, उन कारणों का सेवन ना करिए तो आपको Indigestion से बच सकते हैं। दूसरी चीज़, जब तक भूख नहीं लगे तब तक आपको Indigestion में यानी अजीर्ण में खाना नहीं खाना है, कुछ भी नहीं खाना है जब तक आपको भूख नहीं लगे। ठंडा पानी नहीं पीना है आपको। और आप सोचिए कि चलो ठंडा पानी नहीं पीना, हमें खाना नहीं खाना, तो हम मिल्क ले लें कि हाँ, थोड़ा सा कहीं ऐसा ना हमें वीकनेस आ जाए, तो ध्यान रखिए आपको मिल्क भी नहीं लेना है, यानी कुछ नहीं खाना है जब तक आपको Indigestion हो रहा है। अब हम बात करेंगे कि आखिर अगर अजीर्ण हो भी जाता है तो हमें क्या करना चाहिए। अजीर्ण के लक्षण उत्पन्न हो जाने पर सबसे पहले आप पॉइंट और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि फर्स्ट नंबर पे कुछ भी आपको भोजन यानी आहार द्रव्य नहीं लेना है जब तक कि आपके अजीर्ण के लक्षण सबसाइड ना हो जाएं। मेरी बात ध्यान रखिएगा, कोई वीकनेस नहीं आएगी इस लेवल पे कि अगर आपको जब तक Indigestion के सिम्टम्स सबसाइड ना हो जाएँ तब तक आप कुछ भी आहार द्रव्य ग्रहण नहीं करेंगे। दूसरी चीज़ आपको करना क्या है कि आप एक कप पानी लेंगे, उसमें आधा चम्मच अजवाइन डालेंगे और आधा चम्मच आप सौंफ डालेंगे और थोड़ा सा गुड़ ज़रूर डालना है आपको। यहाँ पर गुड़ डालकर उसे बॉईल करेंगे। जब वो अच्छे से बॉईल हो जाएगा तो उसे छान कर आप इस पानी को गरम-गरम जो है वो 30 से 45 मिनट के अंतराल पर 3 से 4 बार ग्रहण करेंगे। हो सकता है कि आपको एक आध बार मोशन भी हो, स्टूल भी पास हो, तो लेकिन घबराइए नहीं, क्योंकि वो उससे सारा इनडाइज जो अनडाइजेस्टेड पार्ट होगा फूड का वो निकल जाएगा। तो एक आध मोशन भी हो सकते हैं आपको, स्टूल पास हो सकता है, पर वो घबराइए नहीं, वो आपको कोई लूज़ मोशन उससे नहीं होने वाले। तो ये आपको 3 से 4 बार लेना है thirty two to forty five minutes के इन वो टाइम के इंटरवल पर। और पेट पर आपको गर्म पानी के में टॉवल डिप करके उससे सिकाई करिए, या फिर गर्म पानी बॉटल में भरकर उससे सिकाई करनी है आपको, उससे सिकाई करिए पेट पे। और जब इसके आपके Indigestion यानी अजीर्ण के सिम्टम्स सबसाइड हो जाएं तो उस कंडीशन में आपको और भूख लगने लगे तब आपको बेहद हल्का भोजन लेना है, लघु आहार लेना है। ध्यान रखिएगा, भूख लगने पर ही आपको भोजन लेना है, यानी कोई आहार द्रव्य लेना है और वो भी लघु। ये नहीं कि जैसे ही आपका सिम्टम सबसाइड हुआ और आपने सोचा अब आप ठीक हैं और तुरंत आप पनीर या दाल मखनी या उड़द दाल या समथिंग लाइक चना दाल, आलू और इन सब का सेवन कर लें, ये गलती मत करिएगा, क्योंकि आपकी अग्नि अभी अपनी प्रॉपर स्टेज पे नहीं आई होती है। आपको इस स्थिति में लक्षण सबसाइड होने पर भी भूख लगने पर बेहद हल्का भोजन यानी लघु आहार का सेवन करना चाहिए, करना होगा। जैसे कि लघु आहार से यहाँ पे तात्पर्य है कि अगर आपको दाल लेनी है तो आप मूंग दाल लीजिए, लेकिन उसमें कोई तड़का वगैरह मत लगवाइएगा। सिंपल मूंग दाल सेंधा नमक डाल के लीजिएगा, वो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगी और आपकी अग्नि, क्योंकि लघु आहार अग्नि को प्रदीप्त करता है, तो आपको वो लेना है। साथ में ध्यान रखिएगा, हो सके तो उस दिन आप गेहूं और चावल का यूज़ बिल्कुल ना करें। गेहूं या चावल से बने हुए किसी पदार्थ का भी सेवन, रोटी हो या चावल हो, ना लीजिएगा। और अगर आपको फ्रूट्स लेने हैं तो आप फ्रूट्स में पपीता लीजिए, पपीते को काट लीजिए, उस पर सॉल्ट डाल ले सकते हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आपको डालनी है वो है जीरा। जीरे का पाउडर आपको बाहर का नहीं यूज़ करना, बल्कि घर में उसे आप पहले थोड़ा सा सौटे कर लीजिए, भून लीजिए और भूनने के बाद में आप उसे पीस कर उसका जो फाइन पाउडर होगा वो पाउडर आप पपाया के ऊपर डालकर वो ग्रहण करेंगे।
ये अजीर्ण को मिटाने के लिए बहुत अच्छा सहयोगी बनता है। और आपको गर्म पानी पीना है, गुनगुना पानी पीना है, अगले दो दिनों तक ये ध्यान रखिएगा। और दिन में थोड़ा सा आराम ज़रूर करिए अगर आपको Indigestion हो रहा है तो। और अगले दो दिनों तक अजीर्ण भले ठीक हो जाए, लेकिन अगले दो दिनों तक आपको लघु आहार ही लेना है, कोई भी गुरु आहार का सेवन नहीं करिएगा। और लघु आहार से यहाँ पर मेरा तात्पर्य यही है कि वो आहार जो कि आसानी और जल्दी से पच जाए, जैसे कि आप यूँ मान सकते हैं कि सब्जियों में जैसे लौकी है, तरोई है, ये लघु आहार की श्रेणी में आते हैं। और आपका दाल में हो गई मूंग की दाल जो मैंने बताई, इस तरह की चीज़ों का ही सेवन करिएगा। और कोशिश करिए कि गेहूँ और चावल थोड़ा सा अवॉइड करिए कुछ टाइम तक के लिए। तो अगर आप ये चीज़ें फॉलो करते हैं तो आप देखिए कि आप Indigestion से बहुत आसानी से बाहर निकल आएंगे। और क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि हमें Indigestion या अजीर्ण हुआ, हमने दवाई ली, हम उस दिन तो ठीक हो गए, दो चार दिन हम ठीक रहे और दो चार दिन बाद हमें या तो कोई और कॉम्प्लिकेशन हो जाती है उससे रिलेटेड, और या फिर जो है हमें ये फिर से सिम्टम्स आने लगते हैं। तो अगर बार बार आप बीमारी से बचना चाहते हैं या नहीं चाहते कि आपको कोई और बीमारी उत्पन्न हो, तो आप इस वीडियो में बताई गई बातों को ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट टाइम अगर आपको या आपके किसी जानने वाले को इस तरह की कोई दिक्कत हो जाती है तो मैं फिर से आपसे कहती हूँ कि आप हमारे दिनचर्या और पथ्य अपथ्य की इस श्रृंखला से हमारे साथ जुड़े रहिए, अपनी दिनचर्या बदलिए और सदैव स्वस्थ रहिए। धन्यवाद।